Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY. तो मेरे साथ आप देख रहे होंगे साकेत वर्मा सर मेरे साथ में ही हैं और आप लोग को हम लोग अनाउंस भी किए थे कि प्री बुकिंग हम लोग स्टार्ट करने वाले ईएमटी की। तो आप देख सकते हो कि मेरे पास में ईएमटी की एक कॉपी आ चुकी है, तो प्री बुकिंग हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड की बहुत सारे लोग कम्युनिकेशन जो लोग बुक करा चुके होंगे उनकी बुक अब ईएमटी की बुक अब ये पूरी जा चुकी है प्रिंटिंग के लिए, मेरे पास एक कॉपी भी आ चुकी है। तो जस्ट मैं सोचा कि साकेत सर से बात करते हैं, साकेत सर ही इस बुक पे मैक्सिमम काम किए पूरा का पूरा, तो बहुत सारा डिस्कशन कर सकते हैं ईएमटी की बुक के बारे में। ठीक है, तो अभी पहला गुड जो इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड कर देता हूँ कि वेबसाइट में जाके इसकी प्री बुकिंग करवा सकते हैं। ठीक है, वहाँ पे आपको प्राइस वगैरह सब कुछ मिल जाएगा, सैंपल्स चैप्टर्स मिल जाएंगे कि ये बुक कैसे लिखी गई है, सैंपल्स के फॉर्म में आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो साकेत सर तो आप बताइए कि इसमें जो जितना वर्कआउट हुआ है लगभग इसको आ, कितने चैप्टर्स में हम डिवाइड किए, इसको लगभग एट चैप्टर्स में डिवाइड किए ना।
एट चैप्टर्स में डिवाइड किए हैं सर।
ठीक है, तो इसमें सर अपन क्वेश्चन कितने रखे, इसमें लगभग नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने रखे?
सर इसमें अराउंड 540 530 क्वेश्चंस ऐसे हैं, फाइव हाँ हाँ, और विथ वीडियो सॉल्यूशंस है आपके पास 50 क्वेश्चंस के वीडियो सॉल्यूशंस हैं।
530 क्वेश्चन के आसपास रखे हुए हैं, 50 क्वेश्चन के वीडियो सॉल्यूशन है।
हाँ हाँ, तो जो डिटेल क्वेश्चंस, मतलब उसमें ऐसा नहीं है कि वो 50 क्वेश्चंस है, उसमें आप बोल सकते हो कि वो 100 क्वेश्चंस है, क्योंकि हर क्वेश्चन में मल्टीपल बहुत सारी चीज़ें डिस्कशन की है।
ओके, क्योंकि एक ही क्वेश्चन में बहुत सारा डिस्कशन किए। तो ये जो, जो 50 क्वेश्चन का जो वीडियो सॉल्यूशन है और जो आप बोल रहे हो कि लगभग 500 से ज़्यादा जो क्वेश्चन है वो अलग अलग नंबर ना, इसका मतलब अगर मैं वीडियो क्वेश्चन के भी क्वेश्चन को अगर मर्ज कर दूं तो लगभग 600 तक पहुंच सकते हैं।
हाँ, अलग अलग नंबर 600 क्वेश्चन, हाँ 600 तक बोल सकते हैं।
ओके ओके ठीक है। एक और स्टूडेंट लोगों का जो डाउट होता है, मेरे को लगता है जो मेरे को पूछना चाहिए सर से, एक स्टूडेंट लोगों का एक डाउट होता है कि इसमें जो क्वेश्चन है वो गेट के क्वेश्चन आप रखे हो क्या, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास गेट की बुक है, तो इसमें हम लोग क्वेश्चन गेट के क्वेश्चन रखे कि डिफरेंट क्वेश्चन रखे?
नहीं, बिल्कुल डिफरेंट क्वेश्चन है, सारे नॉन गेट क्वेश्चन हैं, इसमें कोई भी क्वेश्चन गेट से नहीं लिया गया है। उस फ्लेवर को टच किया गया है कि गेट में जिस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस टाइप के क्वेश्चन ही इसमें लिए जाएं, ताकि वो गेट वाली फीलिंग रहे स्टूडेंट्स को जब वो इसको पढ़े तो गेट वाले क्वेश्चंस उनसे बिल्कुल बन जाए इसको पढ़ने में मिलकर।
बिल्कुल बनना चाहिए ना।
हाँ,
तो लगभग आप सोच सकते हो कि 600 क्वेश्चन का कलेक्शन है और वो भी आ, गेट के क्वेश्चन नहीं है, डिफरेंट क्वेश्चन है और उसका जो लेवल है गेट का लेवल मैच करता हुआ या उससे कुछ और भी गुड क्वालिटी के क्वेश्चन रखे गए।
क्वालिटी
और इसमें लगभग मैं देख रहा हूँ कि नंबर ऑफ पेजेस लगभग इसमें कितना है, 500
फाइव थर्टी, फाइव टेन के अराउंड, फाइव टेन
510, 510 के आसपास इसमें पेजेस है। और इसमें, इसमें लगभग थ्योरेटिकल पार्ट को भी पूरा कवर किया गया,
पूरा थ्योरेटिकल पार्ट डिराइव किया गया है, मतलब इसमें जो भी इक्वेशंस रिक्वायर्ड है उसके पूरे डेरिवेशंस के साथ इसको दिया गया है पूरा।
पूरा का पूरा डेरिवेशन रखा गया।
हाँ,
तो मैं देख पा रहा हूँ कि जो मेरे पास बुक है इसमें coordinate system and del operator से स्टार्ट किया गया चैप्टर नंबर 1, और चैप्टर नंबर 2 इलेक्ट्रोस्टैटिक है, चैप्टर नंबर 3 मैग्नेटोस्टैटिक है, chapter number 4 plane wave propagation and polarization है, chapter number 5 transmission line and S parameter है, chapter number 6 wave guide, chapter number 7 antenna, और चैप्टर नंबर जो 8 है वो basics of radar and optical fibre है, जो कि 2016 से ऐड हुआ है ना, रडार एंड ऑप्टिकल फाइबर,
से ऐड हुआ है सर हाँ रिसेंटली ऐड हुआ है, उससे ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस अभी तक आए नहीं है, लेकिन बिल्कुल वो स्कोरिंग टॉपिक है, अगर उसमें इजीली कमांड किया जा सकता है, एक आधी क्वेश्चन आ सकते हैं।
क्योंकि एक आधी क्वेश्चन आता है मेरे अंदाज से, ठीक है।
हाँ
और इसमें इसमें जब वर्कआउट किया गया इसमें, तो इसमें जो पूरा का पूरा मैं देख पा रहा हूँ कि कंटेंट्स को जो रखा गया है पूरे उस वे में रखा गया है कि जब आप पढ़ोगे तो बहुत आपको अच्छा लगेगा। डिफरेंट टेस्ट के फॉर्म में रखे गए हैं और लगभग अगर आप देखोगे तो इंपॉर्टेंट फॉर्मुलेस करके हर चैप्टर के एंड में रखा गया है। तो जो लोग भी इस बुक को लेना चाहते हो बिल्कुल आप इस बुक को ले सकते हो। तो इस बुक में जो कंटेंट्स पे जो वर्कआउट है हमारी टीम की और मेनली साकेत सर ही इस बुक को हैंडल किए हैं, ठीक है, क्योंकि अब तो मैं नॉर्मली GATE ACADEMY में ये सब्जेक्ट लेता नहीं हूँ, साकेत सर ही लेते हैं। तो साकेत सर ही इस बुक पे बहुत अच्छा वर्कआउट किए, क्योंकि मेरे मेरे अंडर में तो था, मैं देख रहा था कि कैसा काम हुआ है। तो आप, मेरे को लगता है कि आप ज़रूर इसको लाइक करेंगे, ठीक है। हमारे साइड से पूरा ट्राई किया गया है कि इस बुक में जितना जितना बेटर वे में जितना आपको कंटेंट दिया जा सके उतना कंटेंट देने का ट्राई किया गया है। और इस बुक का सर और बताइए स्पेशल फीचर की कोई इस बुक को कोई क्यों परचेस करे,
हाँ सर, इसमें एक्चुअली सर पहला चीज़ तो ये है कि हर टॉपिक को बहुत सिंपल लैंग्वेज में डिराइव करके एक्सप्लेन किया गया है। तो स्टार्ट करेंगे अगर हम लोग कोऑर्डिनेट सिस्टम से और डेल ऑपरेटर से, तो वहाँ से हम लोगों को बहुत अच्छे वे में मतलब बेसिक जो आपको रिक्वायर्ड होता है ईएमटी को समझने के लिए और ईएमटी में कमांड करने के लिए, तो वहाँ पे बहुत ही ईजी वे में एक एक वेक्टर के फॉर्म को पूरा बताया गया है डिटेल में कि वेक्टर का क्या क्या यूज़ होगा, कौन कौन से वेक्टर इक्वेशन हमको यूज़ होते हैं आगे चल के, वो सारी चीज़ें बताई गई है। और फिर उसके बाद इसमें सर हम लोग चैप्टर तो अलग अलग रखे हैं, लेकिन दो तरीके से इसको हम पढ़ सकते हैं। पहला तो ये होगा कि कोई स्टूडेंट अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक मैग्नेटोस्टैटिक स्किप करके प्लेन वेव से स्टार्ट करना चाहता है तो उसके लिए जो फर्स्ट चैप्टर है वो पढ़ ले और उसके बाद फिर प्लेन वेव से स्टार्ट करे, क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक और मैग्नेटोस्टैटिक का थोड़ा सा वेटेज इलेक्ट्रॉनिक्स वालों को थोड़ा सा कम रहता है। लेकिन क्योंकि कई स्टूडेंट्स को लगता है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक और मैग्नेटोस्टैटिक जो है वो मेन बैकग्राउंड है प्लेन वेव को समझने के लिए, तो वो लोग उसको भी प्रेफर करते हैं पढ़ना कि वहाँ से स्टार्ट किया जाए। तो आप दोनों ही तरीके से इसको पढ़ सकते हो और बिल्कुल हर टॉपिक के बाद आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, बेसिक क्वेश्चंस मिलेंगे, जिससे आपको उस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड जो क्वेश्चंस को सॉल्व करने का अप्रोच है वो समझ में आएगा। कुछ सॉल्व एग्जांपल्स मिलेंगे जिसके थ्रू आप उस पर्टिकुलर टॉपिक पे कमांड कर सकते हो। तो इस वे में अगर हम लोग प्रोसीड करते जाएंगे तो ओवरऑल जो ये सब्जेक्ट जो कि एक टफ सब्जेक्ट माना जाता है, लेकिन इसमें इजीली कमांड किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि मतलब बहुत ज़्यादा ये टफ होता है, बट ये स्टूडेंट्स की मेंटेलिटी है कि वो टफ मानते हैं इस सब्जेक्ट को। अब मैं इतने दिन से देख रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, तो अभी स्पेशली लास्ट दो साल से ई एम टी के क्वेश्चंस भी काफ़ी बेसिक लेवल के क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो अगर स्टूडेंट्स इसको टफ मान के पढ़ता नहीं है तो फिर वो बेसिक क्वेश्चन भी अटेम्प्ट नहीं कर पाता है।
अटेम्प्ट नहीं कर पाता है।
हाँ।
हाँ, क्योंकि हमको तो नहीं पता कि कौन सा क्वेश्चन टफ आने वाला किस सब्जेक्ट का। तो लास्ट टू ईयर से जो साकेत सर बोल रहे हैं कि क्वेश्चंस का लेवल एएमटी का एकदम से टफ नहीं किया है, नॉर्मल रखे लास्ट टू ईयर से। बट फिर भी हम ट्राई किए कि इस बुक में जैसे आप देखोगे पोलराइजेशन के जैसे अगर आप देख रहे होंगे फिगर अगर आप देख रहे होंगे तो पोलराइजेशन पे एक एक पे वर्कआउट किया है, जो थंब रूल है आपके पास, तो वो भी पूरा प्रॉपर वे में इतने अच्छे से हम लोग पूरा फिगर बना के रखे हुए है। तो जस्ट ये इस थॉट के साथ रखा गया है कि अगर कोई सेल्फ स्टडी कर रहा है और वो डिफरेंट टेक्स्ट बुक को यूज करता है, नंबर ऑफ टेक्स्ट बुक को लोग यूज करते हैं एक सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए, अपनी प्रिपरेशन करने के लिए, लेकिन जब हम टेक्स्ट बुक को पढ़ते हैं तो कई बार हमको ये समझ नहीं आता कि हमको कौन से टॉपिक को कैसे पढ़ना है और उस टॉपिक पे बेस्ड क्वेश्चन कैसे आना चाहिए, क्योंकि टेक्स्ट बुक एक अच्छे फॉर्म में लिखी रहती है।
हाँ। हाँ सही
कई टेक्स्ट बुक बहुत अच्छी अच्छी बुक है, लेकिन हम लोग पूरी बहुत सारी जो टेक्स्ट बुक है उन सबको कवर करता हुआ रखे हुए कि एक बुक अगर 500 पेजेस की और इस बुक को अगर आप पढ़ रहे हो, सेल्फ स्टडी कर रहे हो, तो ये बुक से पढ़ने के बाद आपके जो कंसेप्ट होना चाहिए वो एकदम बेटर होना चाहिए कंपेयर टू टेक्स्ट बुक।
बहुत अच्छे।
तो इस चीज़ का भी केयर किया गया। सेकंड चीज़ है कि अगर आप किसी भी क्लासरूम में पढ़ते हो, किसी भी कोचिंग इंडिया में पढ़ते हो, तो जब आप इस बुक को अगर आप रिफर करोगे तो आपको वैरायटी ऑफ क्वेश्चन मिलेंगे, क्योंकि जो बहुत सारी जो कोचिंग होती है उसमें सिर्फ प्रीवियस ईयर के गेट के क्वेश्चन ही रहते हैं और ज़्यादा कुछ क्वेश्चन रहते नहीं है, तो वैरायटी ऑफ क्वेश्चन लोग क्रिएट नहीं करते। तो आपको जो 500 और 600 अप्रॉक्सीमेटली 600 वीडियो सॉल्यूशन की बात अगर करें तो 600 क्वेश्चन का जो कलेक्शन है वो आपके लिए रखा गया है। तो ये 600 क्वेश्चन मेरे को लगता है सफिशियंट है। इतने क्वेश्चन अगर कोई करके जाएगा गेट में, वो भी डिफरेंट, और वो गेट के क्वेश्चन भी नहीं है, तो, तो इतने क्वेश्चन, हाँ, तो मेरे को लगता है कि पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होगी।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सफिशिएंट है। हाँ और गेट के क्वेश्चन इंक्लूड कर ले तो फिर बहुत भी नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत बहुत बढ़ जाए।
अब एक आधे क्वेश्चन कोई टफ आ गया तो वो एक डिफरेंट इशू है, लेकिन जो बेसिक पॉसिबिलिटी है लगभग 90% कवरेज जो होना चाहिए कि क्वेश्चन जो आएगा 7 क्वेश्चन आएंगे या 6 क्वेश्चन आएंगे, तो उसमें से अगर सब मीडियम लेवल के क्वेश्चन आए तो पूरे बन जाएंगे, एक आधी एकदम एक्स्ट्रॉर्डिनरी टफ आ गया तो एक अलग बात है, लेकिन कवर उस वे में ही किया गया है कि जब आप पढ़ो तो आपको, आप उस वे में एंजॉय कर सको और अपना टॉपिक में कमांड कर सको।
हाँ। हम्म।
ये बुक उन लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट है जो मेरे को लगता है पढ़ाते होंगे, डिफरेंट कोचिंग में पढ़ाते होंगे, डिफरेंट कॉलेज में पढ़ाते होंगे, कि उनको अगर ईएमटी में कमांड करना है तो उस वे से भी हम लोग लिखे कि एक टीचर के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर वो कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कराता है तो वो भी क्वेश्चन वगैरह सब देखे, सॉल्यूशन बहुत डिटेल में दिया है। जितने क्वेश्चन दिए ना, अगर आप ध्यान से इसमें अगर इस बुक में मैं देखूँ तो पूरे क्वेश्चन का जो है वो डिटेल सॉल्यूशन अच्छे फॉर्म में दिया गया है, पूरा का पूरा जो एक्सप्लेनेशन जो होता है पूरा डिटेलिंग वे में सॉल्यूशन पूरा दिया गया है कि कोई अगर पढ़ता है तो उसको एक जो फीलिंग है, एक गुड फीलिंग वो रख सके।
हम लोग के सर जो गेट सॉल्यूशन बुक में जो सॉल्यूशन का लेवल है बिल्कुल वही सॉल्यूशन का लेवल हम लोग इसमें भी दिए हैं।
इसमें भी रखे हुए ना हम लोग।
हाँ प्रीवियस ईयर सब जानते ही हैं मतलब कि कैसा लेवल हम लोगों ने ट्राई किया था उसमें देने का, तो वैसे ही सॉल्यूशन का लेवल हम लोग इसमें भी दिए हैं। तो अल्टरनेटिव मेथड को भी फॉलो करने की कोशिश की है कि किसी में अगर लग रहा है कि एक से ज़्यादा मेथड हो सकते हैं तो वो भी हम लोगों ने ट्राई किया है।
तो मैं वही देख रहा हूँ कि मतलब, अ, जैसे हम लोग प्रीवियस ईयर की बुक जिन लोगों के पास भी है और जो लोग भी बिलीव करते हैं, तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि GATE ACADEMY वाले पार्ट को किन लोगों को पहले ऑप्ट करना चाहिए। ऐसे लोग जो लोग GATE ACADEMY पे बिलीव करते, किस वे में बिलीव करते, जो लोग हम लोग का पीडीजीडी कोर्स पढ़ रहे हैं, जो लोग ऑफलाइन क्लास में हैं, जो लोग हम लोग की प्रीवियस ईयर की बुक लिए हैं, जो लोग यूट्यूब को फॉलो करते हैं, जिनको पता है कि कंटेंट्स हम लोग कैसा प्रोवाइड करते हैं, जो लोग बिलीव करते हैं, उन लोग तो बिल्कुल बिलीव करके बुक परचेज कर सकते हैं। मेरे को नहीं लगता है अब 100% सेटिस्फेक्शन लेवल तो एकदम से नहीं बोलूंगा, लेकिन फिर भी मेरे को लगता है कि मोर देन 90% आप सेटिस्फाइड कर, सेटिस्फाइड रहोगे इस बुक से।
और जितनी भी बुक्स मार्केट में अवेलेबल है उन सब बुक से कोई कंपेरिजन नहीं है, क्योंकि हम लोग उस वे में वर्कआउट की, मेरे को लगता है कि लगभग थ्री टू फोर ईयर से तो अपना काम ही चल रहा था इस पर, है ना।
कर ही रहे, चल ही रहे, चल ही रहे,
तो हम लोग इतने दिन से काम करते रहे और अब जाके, अब जाके मार्केट में इस बार निकाले कम्युनिकेशन निकाले, इस बार ईएमटी निकाले, देखते और भी कौन कौन सी बुक निकालेंगे। इतने सालों के वर्कआउट के बाद हम लोग इस बुक पे निकाले कि चलो अब मार्केट में निकाल सकते हैं, क्योंकि हमको पता ना कि जब बुक निकलेगी तो बहुत सारे टीचर परचेस करेंगे, उनको कुछ भी मिस्टेक्स मिलेगा तो वो मिस्टेक्स को काउंट करेंगे कि देखो इसमें तो मिस्टेक्स है। तो ये सब, ये सब चीज़ भी हमारा बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर था कि एक टीचर ले या कोई स्टूडेंट ले या कोई बहुत ही स्मार्ट स्टूडेंट है, बहुत ही अच्छा स्टूडेंट है जिसका टेक्निकल कमांड अच्छा है, तो उसको बहुत जल्दी मिस्टेक मिल जाता है, वो बहुत जल्दी समझ पाता है कि बुक अच्छी है कि नहीं है। तो हम लोग को पूरे लोगों को कवर करना है, सिर्फ इसलिए नहीं कि एक एवरेज स्टूडेंट को कवर करना है, हम लोग को एवरेज से लेकर टॉपर स्टूडेंट सभी लोगों को कवर करना था। तो मैं पहले भी बोला हूँ कि GATE ACADEMY में जो लोग ट्रस्ट करते हैं उन लोग अभी तक उनका कोई भी ऐसा नहीं हुआ होगा कि अगर आप ट्रस्ट किए होंगे, आप पेन ड्राइव कोर्स परचेस किए होंगे, अभी लोग चालीस हज़ार का पेन ड्राइव कोर्स ले रहे हैं, तो अगर वो लोग ट्रस्ट करते हैं तो उनको पता है कि उनको क्या चीज़ें मिल रही है। जो लोग भी बुक्स वगैरह लेके रखे हुए प्रीवियस ईयर की बुक, उनको पता है कि वैसा कंटेंट कहीं नहीं है। सेम मैं बोल सकता हूँ लाइक कम्युनिकेशन, अभी तो आपको डिस्पैच होने वाला है तो आप कम्युनिकेशन पढ़ने वाले हो, और हम लोग ईएमटी और कम्युनिकेशन को फर्स्ट प्रायोरिटी में इसलिए रखे क्योंकि हमको पता था कि सबसे ज्यादा लोग जो सोचते हैं कि एनालॉग सर्किट, मतलब ये एनालॉग सर्किट, ईएमटी और कम्युनिकेशन, तीन सब्जेक्ट को लोग थोड़ा सा ज्यादा टफ समझते हैं, तो हम लोग उस पॉइंट ऑफ व्यू से रखे कि पहले इन बुक को निकाल देते हैं इतने सारे, क्योंकि मैं सबको प्रॉमिस किया था कि इस बार स्टडी मटेरियल निकालेंगे, लेकिन वो नहीं हो पाया।
इसी में परेशान, इसी में परेशान, हाँ हाँ।
किस वे में नहीं हो पाया कि मेरे को कंटेंट ऐसा चाहिए था जिस इस बुक में जो कंटेंट है ऐसा मेरे को कंटेंट चाहिए पूरे के पूरे टेन सब्जेक्ट का, और ये ऐसा पॉसिबल नहीं दिख रहा था मेरे को। इसलिए फिर मैं सब्जेक्ट वाइज गया कि जिन लोगों को टफ सब्जेक्ट लगता है पहले उन सब्जेक्ट का निकाले। अगले साल तो हम स्टडी मटेरियल, स्टडी मटेरियल पे जाएंगे, अगले साल तो पूरे ही सब्जेक्ट का स्टडी मटेरियल निकलेगा। और जब आप देखोगे कि स्टडी मटेरियल इसको बोलते हैं, अभी जितने भी मार्केट के स्टडी मटेरियल है सभी मेरे टेबल पर रखे रहते हैं, सभी को मैं चेक कर चुका हूँ, तो वो स्टडी मटेरियल उस लेवल की नहीं है। हाँ, अगर कोई स्टूडेंट बहुत अगर बहुत इंटेलिजेंट है और वो स्टडी मटेरियल को यूज करके बहुत अच्छा रैंक ला लेता है, इज वेरी डिफरेंट. लेकिन एक नॉर्मल स्टूडेंट से वो स्टडी मटेरियल से अभी जितने प्रेजेंट में अवेलेबल है जो मैं देखता हूँ, उस स्टडी मटेरियल में ना कोई सीक्वेंस है, ना किसी को फॉलो करने को कुछ बताया गया है, वही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कॉपी पेस्ट मार दिए, तो वो ठीक है, it's okay, वो सब लोग करते हैं। मैं ऐसा नहीं चाहता था, इसलिए मैं प्रीवियस ईयर की बुक निकालने के बाद भी स्टडी मटेरियल अभी तक नहीं निकाला। तो स्टडी मटेरियल के लिए 2000, जब अगले बार 2020 जब होगा, गेट का पेपर हो जाएगा फरवरी के बाद, तब अपन लॉन्च करेंगे। तो अभी जो लोग 2020 का गेट देने वाले और जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं या जो किसी डिफरेंट कोचिंग में पढ़ रहे हैं, उनको लगता है कि मेरे को वैरायटी ऑफ क्वेश्चन चाहिए, उनको लगता है कि मेरे को गुड कंटेंट चाहिए, मेरे को टेक्स्ट बुक से नहीं पढ़ना, मेरे को एक ऐसी बुक चाहिए जिसमें कि सब ऑर्डर से हो, तो फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जो ईएमटी सब्जेक्ट्स है इसमें आप अच्छी गुड कमांड कर सकते हो। अलग बात है कि क्लासरूम में पढ़ना और एक वो डिफरेंट जो फीलिंग होती है वो तो डिफरेंट है, लेकिन फिर भी मेरे को लगता है कि बहुत सारे लोग जो टेक्स्ट बुक को बहुत अच्छे से फॉलो करते हैं, जो प्रॉपर नोट्स बनाते हैं, जो प्रॉपर की पॉइंट्स बनाते हैं। अगर मैं इसमें देखूँ तो मेरे को दिख रहा है कि इसमें बहुत सारे प्रॉपर वे में की पॉइंट्स है। जैसे इसमें चार्ट की बात करूँ तो पूरे इतने सारे पॉइंट्स गिवन है, पूरा डेरिवेशन है, डिफरेंट टेस्ट के फॉर्मेट में दिया है। जैसे अगर मैं एस पैरामीटर की बात करूँ तो पूरा एस पैरामीटर आप देखोगे कि पूरा four port S one one को पूरा डेफिनेशन है, पूरा का पूरा डिफाइन किया गया। तो इतना डिटेलिंग नहीं दिया। अलेक्जेंडर साडुकी की बुक भी मैं फॉलो किया हूँ, तो मैं डिफरेंट बुक्स को देखा हूँ, तो मेरे को पता है कि कौन कौन सी बुक्स में क्या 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 प्रॉब्लम्स है और कौन कौन सी बुक्स में क्या क्या इंप्रूवमेंट किया जा सकता है। तो हम लोग पूरे पॉइंट्स को पहले रखें कि ईएमटी की कौन कौन सी बुक बेस्ट फॉर्म में आती है और हम अगर बुक बना रहे हैं तो हमारी बुक सबसे बेटर क्यों होना चाहिए, इस पर पहले तो हम लोग एनालिसिस किए। तो फाइनली मेरे को लगता है कि जब आपके पास पहुंचेगी बुक तो आप अच्छा फील करोगे, क्योंकि पूरा का पूरा जो क्रेडिट है वो साकेत सर को जाता है कि ये अपना अपना पूरा बेस्ट दिए। क्योंकि अभी मैं दूसरे प्रोजेक्ट में बिजी हूँ और मैं अपना नेटवर्क कंट्रोल, ये network control, analogue circuit, power electronics, ये चार ही सब्जेक्ट अभी भिलाई ब्रांच में मैं इंगेज करता हूँ। तो सर की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि इस बुक को इतना अच्छा बनाया जाए कि जब लोग देखें तो फिर अप्रिशिएट करें। तो अप्रिसिएशन अगर आपको इस बुक को अच्छा लगता है तो आप मानिए कि ये जो अप्रिसिएशन है ये साकेत सर का है कि इसको इतने अच्छे फॉर्म में एडिट करना, कन्वर्ट करना, पूरे कंटेंट्स को प्रॉपर फॉर्म में रखना, प्रॉपर प्लेसमेंट रखवाना, पूरा क्रॉस चेक करना। मेरे पास तो फाइनल कॉपी आया हुआ है, मैं जस्ट बेसिक तो देख रहा था क्योंकि इतने सालों तक पढ़ाया हूँ मैं, तो जस्ट मैं बेसिक देख रहा था तो मेरे को दिखा कि इतना अच्छा कंटेंट पे वर्क किया गया है। और भी अगर आपको इस पर फीडबैक अगर देना होगा तो आप इस बुक का फीडबैक दीजिएगा। आपको बुक में कुछ प्रॉब्लम होगी तो आप साकेत सर को मैसेंजर में सर्च कर सकते हो, वहां पे आप सर से कुछ पूछ सकते हो। अगर किसी जगह पे कभी आपको डाउट भी आया तो आप पूछ भी सकते हो। और हम लोगों का खुद का GATE ACADEMY का क्लोज ग्रुप है जिसमें seventy two seventy three thousand है, वहां पे भी आप क्वेश्चन पोस्ट कर सकते हो अगर कहीं पे डाउट आता है। वैसे तो डाउट मेरे को लगता नहीं आएगा। तो आ, ये पूरा का पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन था। और कलर ये तो मेरे पास अभी आ, सिंपल यही से निकाला गया है प्रिंट आउट, इसलिए ये कलर वर्जन में रहेगा। जैसा आप कम्युनिकेशन का देखे हो वैसे ईएमटी का भी कलर वर्जन में रहेगा। तो मेरे को लगता है कि जब आपके हाथ में बुक आएगी और जब आप इसको ऐसा देखोगे और जब आप इसको पढ़ना चालू करोगे तो मेरे को लगता है कि आप, आप फील करोगे कि आपके पास में एक स्पेशल बुक है। और जो लोग भी, जिन लोगों को लगता है कि सर हम कैसे, कि, कि, कैसे बिलीव करें कितनी अच्छी बुक है, तो वो लोग वेट करेंगे, वो लोग फीडबैक का वेट करेंगे। आफ्टर वन मंथ भी आप परचेस कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरे को कभी भी जबरदस्ती आपसे परचेस नहीं कराना कि आप इस बुक को परचेस करो। जो लोगों को पता है GATE ACADEMY में बिलीव करते हैं, उनको पता है कि जो हमारे प्रोडक्ट यूज कर रहे हैं, जिनको पता है कि हम किस वे में देते हैं, वो लोग बिंदास इसे परचेस करें। और जो हमारे कोई प्रोडक्ट को यूज नहीं किया होगा, सपोज करो उसके पास ना प्रीवियस ईयर की बुक है, ना वो कम्युनिकेशन का ऑर्डर किया है, ना वो पीडीजीडी कोर्स का स्टूडेंट्स है, उसको कुछ भी आइडिया नहीं है, तो वो वेट करे फीडबैक का। फिर आप फीडबैक आपको मिल जाएगा कम्युनिकेशन का, ईएमटी का, प्रीवियस ईयर बुक का। तो आपको जब फीडबैक मिलेगा तो फिर आप यूज कीजिएगा। तो इसमें आपकी कोई मिस्टेक नहीं है, अगर आप कभी यूज नहीं किए तो आपको आइडिया नहीं है, चलेगा, इतना चलेगा। तो ठीक है साकेत सर, मतलब आ, मेरे साइड से तो आपको, आपका, आपको थैंक यू वेरी मच कि आप इतने अच्छे फॉर्म में इस बुक को लिखे।
नहीं सर, thank you sir, आप इतना।
तो आपकी टीम और आप सभी लोगों को थैंक यू कि इतने अच्छे से इस पूरे बुक को कवर किए। मतलब मेरे को तो अच्छा फील हो रहा है ऐसे स्टूडेंट वाइज अगर मैं अपने आप को देख पा रहा हूँ तो मेरे को दिख रहा है कि मैं इससे बहुत सारे अपने की पॉइंट्स बना सकता हूँ, अंडरलाइन कर सकता हूँ, अपने पॉइंट्स को कवर कर सकता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हर एक टॉपिक के बाद सॉल्व एग्जाम्पल दिया है, सॉल्व एग्जाम्पल के बाद उसके प्यार पूरे टेस्ट पेपर के फॉर्मेट में दिया है। तो मेरे को लगता है कि ये एक one of the best book का फॉर्म है। आप अगर देखोगे तो एक न्यूमेरिकल आंसर टाइप का एक अलग से बनाया गया है, फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का अलग से बनाया गया है, और इंक्लूडिंग टेस्ट वगैरह सब कुछ रखे गए हैं।
और ट्राई योर सेल्फ अगर आप देखोगे तो ट्राई योर सेल्फ है और ट्राई योर सेल्फ के पूरे के पूरे वीडियो सॉल्यूशन दिए गए। जब आप इसको स्कैन करेंगे तो इसके वीडियो सॉल्यूशन डिटेल फॉर्म में होंगे और ये जो वीडियो सॉल्यूशन है ये साकेत सर ही प्रोवाइड किए। तो जो वीडियो सॉल्यूशन का जो फॉर्म है वो साकेत सर दिए और साकेत सर बोल भी रहे कि जैसे मैं एक क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया हूँ तो उसमें बहुत सारी बात किया हूँ, जिससे कि डिटेल सॉल्यूशन जब आपको मिलेगा तो आपको लगेगा कि बहुत सारे कंसेप्ट और बहुत सारे पॉइंट्स आप कवर कर सकते हो। ठीक है साकेत सर, तो और अगर स्टूडेंट को आपको कुछ मैसेज देना तो बताइए आप।
ये सर इसका जो सैंपल कॉपी हम लोग रखे हैं ये भी मतलब स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए कि हम लोगों ने जैसे कम्युनिकेशन में रखा था आ, सारे चैप्टर का जो फर्स्ट पेज है कि क्या क्या हर चैप्टर में कवर किया गया क्या क्या टॉपिक कवर किया गया है और किसी एक चैप्टर का पूरा डिटेल रहेगा कंप्लीट चैप्टर हाँ कंप्लीट चैप्टर रहेगा।
पूरा डिटेल हम लोग सैंपल कॉपी प्रोवाइड कर रहे हैं ना, ठीक है। तो आपको पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएगा, आप वेबसाइट में जब विजिट करेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो जैसे ये बुक आपके पास प्रिंट होके आएगी आपको डिस्पैच करेंगे। तो बिल्कुल आप इंजॉय करते रहिए। मेरा हम लोगों का मेन जो ऑब्जेक्टिव है कि ज़्यादा से ज़्यादा गुड कंटेंट आपको प्रोवाइड करें, जितने लोग भी अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो हम पे बिलीव करते हैं कि मेरे को अच्छा करना है करके, तो आपको देखना होगा कि आप अपने आप को कितना कितना टेक्निकली इंप्रूव करना चाहते हैं, उस पर बेस्ड होता है। और जो लोग भी टेक्स्ट बुक को पढ़ना पसंद करते हैं, यहाँ से कंसेप्ट सीखते हैं, जिन लोगों को लगता है कि कोचिंग नहीं जा सकते, जिनको फाइनेंशियली प्रॉब्लम है और उनको लगता है कि मेरे एक दो सब्जेक्ट वीक है और वो भी ऐसे कम्युनिकेशन ईएमटी, तो उन लोगों के लिए तो बहुत ही बेटर ये ऑप्शन है, तो इस ऑप्शन को ऑप्ट कर सकते हैं। ठीक है, बाकी तो फिर सब लोगों का जब फीडबैक मिलेगा तब हमको पता चलेगा कि लोग कितना एंजॉय कर रहे हैं।
ठीक है तो फिर हाँ एंजॉय कर रहे हैं।
और जो फीडबैक आपका होगा, हम जब नेक्स्ट एडिशन की जब बुक निकालेंगे तो और ट्राई करेंगे कि आपके कुछ पॉइंट्स होंगे कि सर इस पॉइंट्स पे थोड़ा सा और बात कर दीजिए। वैसे तो मेरे को लगता नहीं कि कुछ चांसेस होंगे, बट फिर भी मैं हंड्रेड परसेंट भी नहीं बोल रहा हूँ, मतलब मेरे को पता है हंड्रेड परसेंट गुड फॉर्म में, लेकिन मैं फिर भी नाइन्टी परसेंट तो बोल रहा हूँ कि मैं जैसे देख पा रहा हूँ तो मेरा सेटिस्फेक्शन लेवल ninety percent minimum satisfaction मेरा तो है। तो ऐसे स्टूडेंट मैं इस बुक को जरूर ऑप्ट करता और फिर अब आपको देखना रहेगा। ठीक है, तो मैं अपने पॉइंट्स रख दिया, जस्ट मैं रिव्यू नहीं दे रहा हूँ, लेकिन मेरे पास एक इतना आइडिया तो है कि कौन सी बुक अच्छी होती है और कौन सी नहीं होती है। और एक चीज़ को हमेशा आप याद रखें कि मेरे लिए बहुत टफ होता है किसी अच्छे अगर कोई प्रोडक्ट अच्छा नहीं है और उसको मैं अच्छा बोल सकूँ, क्योंकि मेरे को अपनी इमेज का भी केयर है, तो मैं केयर करता हूँ, क्योंकि कोई बहुत बहुत महंगी बुक तो ऐसी है नहीं कि बहुत ज़्यादा ऐसे कुछ आ जाएगा। तो मैं अपनी इमेज का केयर करता हूँ कि मैं जब भी किसी प्रोडक्ट के बारे में बात करूँ तो पहले मैं एश्योर हो जाऊँ कि वो जो कंटेंट्स है वो गुड क्वालिटी का, क्योंकि मेरे स्टूडेंट को जाने वाला है और बहुत सारे स्टूडेंट मेरे पे बिलीव करते हैं कि अगर आप बोल रहे हो तो सर अच्छा ही होगा। तो उस वे में भी मैं सोचता हूँ बहुत सारी चीज़ें। तो फाइनली ये बुक को बहुत एडिटिंग के बाद फिर फाइनली मैं बोला कि चलो अब सब लोग को बोल देते कि प्री बुक ठीक है सर। तो आ, सभी लोग, आप लोग ऑल द बेस्ट, अपनी प्रिपरेशन आप ऐसे करते रहिए। और कम्युनिकेशन और ईएमटी में साकेत सर से जो भी डाउट्स है आप अपने जो क्लोज ग्रुप है वहाँ पे पूछते रहिए। साकेत सर कम्युनिकेशन ईएमटी को बहुत ही अच्छे से हैंडल करते हैं, तो मेरे को लगता है कि इस बुक के साथ और साकेत सर के साथ आप इंजॉय करेंगे। नहीं सर?
Thank you यस बिल्कुल।
ठीक है, तो okay, thank you very much.